बहुत प्यारे बच्चों, आज हमने लिया है आपके लिए टेसू राजा बीच बाज़ार पाठ से संबंधित छोटे छोटे प्रश्न बेटा। ये वन वर्ड आंसर आपके लिए है, बस आपको पहले वीडियो देख करके पढ़ना है, करेंगे कैसे वो मैं आपको समझा रही हूँ। इसमें बेटा पहला प्रश्न बनेगा आपके लिए, ये प्रश्न एक है, ठीक है? ये है हमारा प्रश्न नंबर एक, इसको हम प्रश्न एक बनाएँगे। क्या बनाएँगे? ये प्रश्न एक बनेगा बेटा। क्या बनेगा? पहले तो आप समझ लीजिए कि कविता के सही विकल्प पर राइट का निशान लगाइए। अब हमें राइट का निशान नहीं लगाना, हमें करना क्या है? प्रश्न एक बनाएँगे कि कविता में बीच बाजार में कौन खड़ा है। हमारे सामने ये इतने ऑप्शंस हैं। आपने कविता पढ़ी तो आपको पता होना चाहिए कि कुत्ते खड़े हैं, टेसू राजा खड़ा है, भेड़े हैं या गोपी है। तो ये बन जाएगा बेटा आपका प्रश्न। और ये एक जो आप लिखेंगे एक, इनमें से आपको एक छांटना है, वो बन जाएगा आपका उत्तर। दूसरा प्रश्न बनेगा, एक अनार में कितने दाने बताए गए हैं। आपको इन सारे ऑप्शंस में से सही ऑप्शन को छांटना है और उसको उत्तर के रूप में बदलकर नोटबुक में लिखना है। तीसरा है, टेसू राजा ने कितने अनार लिए? बताइए, दो लिए थे, तीन लिए थे, चार लिया था या एक लिया था। जो सही आंसर है उसको आप उत्तर के रूप में लिखेंगे। भेड़ क्या नहीं बता रही है? क्या नहीं बता रही है? कंबल के खाने, अनार के दाने, पेड़ के पत्ते या बालों की संख्या? ठीक है, आप यहाँ पे उत्तर लिखिए और एक आंसर लिखिए। गोपी के घर क्या है बच्चों? कुत्ते, लत्ते, पत्ते या गत्ते? तो इसमें से आपको जो भी एक आंसर सही लगता है वो आंसर आप लिखेंगे, ठीक है। और क्या करेंगे, इस काम को अपनी कॉपी पर बहुत सुंदर हैंडराइटिंग में लिखो और साथ-साथ उस आंसर को याद करो। याद करना भी मुश्किल नहीं है क्योंकि ये वन वर्ड आंसर है। चलिए बच्चों, आज का काम इतना ही।